एक सितंबर 2019 देश में लागू हो रहे हैं आज से पंद्रह नए नियम। नहीं मानने पर लग सकता है बीस हज़ार रुपये तक का जुर्माना। दोस्तों, स्वागत है आपका Namaste India news में। मैं हूँ आपका दोस्त नवीन शर्मा। हम बात कर रहे हैं आज से लेकर एक सितंबर 2019 से लागू होने वाले देश में पंद्रह नए नियमों के बारे में। तो चलिए जान लेते हैं इस लेटेस्ट अपडेट को जल्दी से। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले कहना चाहूँगा, आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, वो बेल आइकन अवश्य दबाएँ जिससे अपडेट रहें आप देश की सभी कैटेगरी की अपडेट एवं अलर्ट खबरों से। चलते हैं अपडेट की ओर। दोस्तों, एक सितंबर दो हज़ार उन्नीस यानी रविवार से देश में कई नए नियम बदल जाएँगे, जिसका सीधा असर आपकी जेब पर होने वाला है। सितंबर महीने से बैंकिंग, ट्रैफिक, बीमा, टैक्स आधार पर पेन से जुड़े कई नियमों में बदलाव होगा। तो हम लेकर आए हैं आपके लिए पंद्रह नए नियमों की लिस्ट, जिसमें कुछ तो आपको राहत देंगे और कुछ कुछ नियम जो है आपके सेविंग्स से होने वाले फ़ायदों को कम कर सकते हैं। तो एक सितंबर दो हज़ार उन्नीस यानी रविवार से देश में कई नियम लागू हो रहे हैं। तो चलिए एक नज़र डालते हैं एक सितंबर से लागू होने वाले नियमों के ऊपर। ये नियम जिन्हें जान लें वरना हो सकता है आपका बड़ा नुकसान। और साथ ही दोस्तों, वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें अपने फेसबुक और व्हाट्सएप पर, ताकि सभी लोगों तक ये नियम पहुंच सके और सभी सावधान सतर्क रह सके। चलते हैं नियम की ओर। दोस्तों, पहला नियम है ट्रैफिक नियमों को लेकर एक सितंबर दो हज़ार उन्नीस से मोटर वाहन संशोधन अधिनियम लागू हो जाएगा, जिसके बाद आपको यातायात नियम तोड़ने पर भी भारी भरकम जुर्माना भरना पड़ सकता है। एक सितंबर से मोटर वाहन संशोधन अधिनियम के तिरसठ उपबंध लागू हो जाएंगे। अब शराब पीकर गाड़ी चलाने, ओवर स्पीड, ओवरलोडिंग आदि में कई गुना अधिक जुर्माना आपको देना पड़ सकता है। और जुर्माना दोस्तों पाँच हज़ार से लेकर दस हज़ार, बीस हज़ार तक और पचास हज़ार तक का प्रावधान भी इसमें कुछ नियमों में रखा गया है। कहीं से भी ड्राइविंग लाइसेंस का आवेदन आप कर सकेंगे, यह बड़ी सुविधा है आपके लिए। वहीं सड़क निर्माण में गड़बड़ी के कारण एक्सीडेंट होने पर कंपनी या ठेकेदार पर एक लाख रुपए का जुर्माना लगाया जाएगा। चलते हैं अगले नियम की ओर। पुराने टैक्स मामलों को निपटाने के लिए केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार नई स्कीम लाई है। यह स्कीम एक सितंबर से शुरू होकर इकतीस सितंबर तक चलेगी। इस स्कीम में बकाया टैक्स चुकाया जा सकेगा। इस स्कीम में टैक्स चुकाने पर कानूनी कार्रवाई नहीं होगी। टैक्स चुकाने के बाद ब्याज पेनल्टी से छूट भी मिलेगी। इसके तहत 50 लाख तक के टैक्स पर 70 फीसदी और 50 लाख से ज़्यादा के टैक्स पर 50 फीसदी और 50 लाख तक की देनदारी, अपील वापसी पर 60 फीसदी और 50 लाख से ज़्यादा टैक्स पर अपील वापसी पर 40 फीसदी छूट आपको दी जाएगी। इसके अलावा इस, इससे उच्च न्यायालयों और उच्चतम न्यायालयों के साथ अपील दायर करने के सीमा को क्रमशः एक करोड़ और दो करोड़ रुपए कर दिया गया है। चलते हैं अगले नियम की ओर। किसी बैंक, सहकारी बैंक या पोस्ट ऑफिस अकाउंट से एक साल में कुल एक करोड़ से ज़्यादा की नकदी निकासी पर एक सितंबर दो हज़ार उन्नीस से दो फीसदी टी डी एस लिया जाएगा। सरकार ने यह कदम बड़ी मात्रा में नकदी की निकासी को हतोत्साहित करने और लेस कैश इकोनॉमी को प्रमोट करने का उद्देश्य से उठाया है। अब आप कोई प्रॉपर्टी खरीदेंगे तो अन्य सुविधाएं जैसे कि कार पार्किंग, विद्युत पानी की सुविधा और क्लब में मेंबरशिप जैसी अन्य सुविधाओं पर खर्च भी टी डी एस के दायरे में आएगा। एक सितंबर से अगर कोई व्यक्ति या हिंदू अविभाजित परिवार, कॉन्ट्रैक्टर या प्रोफेशनल्स को एक साल में कुल पचास लाख से अधिक का पेमेंट करता है तो इस पर पाँच फीसदी की दर से टी डी एस कटेगा।
यदि आपको मिलने वाली लाइफ इंश्योरेंस मैच्योरिटी की राशि कर योग्य है तो शुद्ध आय हिस्से पर पाँच प्रतिशत की दर से टीडीएस कटेगा। शुद्ध आय वह राशि है जो कुल प्राप्त राशि में से कुल इंश्योरेंस प्रीमियम भुगतान को घटाने पर प्राप्त होती है। चलते हैं अगले नियम की ओर। जनरल इंश्योरेंस कंपनी अब वाहनों को भूकंप, बाढ़ जैसी प्राकृतिक आपदाओं को तोड़फोड़ और दंगे जैसी घटनाओं से होने वाले नुकसान के लिए अलग से बीमा कवर आपको उपलब्ध करवाएगी। अगले नियम पर और चलते हैं दोस्तों, State Bank of India SBI समेत कई बैंक ग्राहकों के होम ऑटो लोन को रेपो दरों में लिंक करेंगे। इससे ग्राहकों को कम ब्याज देना होगा। साथ ही सरकारी बैंकों ने उनसाठ मिनट में होम, ऑटो और पर्सनल लोन की सुविधाएँ शुरू की हैं। चलते हैं अगले नियम की ओर। एसबीआई एक सितंबर से अपने ग्राहकों के लिए होम और ऑटो लोन को रेपो रेट के लिंक करेगा। इसका फायदा यह होगा कि आरबीआई के रेपो रेट में कटौती करने पर ग्राहकों को तुरंत इसका लाभ मिलेगा। एसबीआई ने होम लोन की ब्याज दर में जीरो दशमलव बीस फीसदी की कटौती की है और एक सितंबर से होम लोन पर एसबीआई की ब्याज दर आठ दशमलव पाँच फीसदी होगी। अगला नियम है, स्टेट बैंक ऑफ india ने रिटेल फिक्स्ड डिपॉजिट और बल्क डिपॉजिट पर ब्याज की दर घटा दी है। एक लाख रुपए तक के डिपॉजिट वाले ग्राहकों को सेविंग अकाउंट में तीन दशमलव पाँच फीसदी ब्याज मिलता रहेगा। हालांकि यह एक लाख से ज़्यादा डिपॉजिट वाले ग्राहकों के लिए यह दर तीन फीसदी ही रहेगी। हालांकि बैंक ने रिटेल टर्म डिपॉजिट की दर में जीरो दशमलव एक फीसदी से जीरो दशमलव पाँच फीसदी कटौती की है। वहीं बल्क डिपॉजिट में जीरो दशमलव तीन फीसदी से जीरो दशमलव सात फीसदी तक की कटौती की गई है। चलते हैं अगले नियम की ओर। जिन लोगों ने अभी तक आधार नंबर को पैन से लिंक नहीं करवाया है, उन्हें इनकम टैक्स डिपार्टमेंट नया पैन जारी करेगा। जुलाई में पेश हुए पूर्ण बजट की घोषणा के अनुसार यदि तय समय तक पैन कार्ड आधार से लिंक नहीं होता है तो वह अवैध माना जाएगा। इसका मतलब है कि यदि किसी का पैन वैध नहीं है तो उस पर ठीक उसी वक्त, उसी व्यक्ति की तरह व्यवहार होगा जिसके पास पैन कार्ड नहीं होता है। अगला नियम है दोस्तों, पेटीएम, फोनपे व गूगल जैसे मोबाइल ई वॉलेट इस्तेमाल करने वाले लोगों को इकतीस अगस्त से पहले पहले इसकी केवाईसी पूरी करनी होगी। एक सितंबर दो हज़ार उन्नीस के बाद ऐसा ना कराने पर मोबाइल वॉलेट काम करना बंद कर देगा। भारतीय रिजर्व बैंक ने विभिन्न मोबाइल वॉलेट कंपनियों को नोटिस भेजा है और आरबीआई के दिशा निर्देश पर केवाईसी पूरी करने के लिए इकतीस अगस्त तक का समय दिया गया था। चलते हैं अगले नियम की ओर। इकतीस अगस्त के बाद आयकर रिटर्न दाखिल करने पर पाँच हज़ार रुपये तक का जुर्माना भरना पड़ेगा। जिनकी कर योग्य आय पाँच लाख से ज़्यादा है उन्हें पाँच हज़ार रुपये और जिनकी पाँच लाख से कम है उन्हें एक हज़ार रुपये जुर्माने के तौर पर देने होंगे। एक सितंबर दो हज़ार उन्नीस से ऑनलाइन रेल टिकट महंगा हो जाएगा। रेलवे में स्लीपर क्लास के टिकट बुकिंग पर बीस रुपये तक का सर्विस चार्ज लगेगा। इसी श्रेणी के टिकट पर चालीस रुपये का सर्विस चार्ज देना होगा और भीम ऐप से भुगतान करने पर स्लिप के लिए दस रुपये सर्विस चार्ज देना होगा। एसी के लिए भीम ऐप के भुगतान पर बीस रुपये का सर्विस चार्ज आपको देना होगा। चलते हैं अगले नियम की ओर। एक सितंबर से किसान क्रेडिट कार्ड केसीसी बनवाना और भी आसान हो जाएगा। अधिनियम पंद्रह दिन में बैंक को केसीसी जारी करना होगा।
वहीं केंद्र सरकार इस संबंध में बैंकों को दिशा निर्देश जारी कर चुकी है। अगला नियम है दोस्तों, ज़्यादातर सभी पब्लिक सेक्टर बैंक सुबह दस बजे खुलते हैं और लोग दस बजे का इंतजार करते हैं, लेकिन अब ग्राहकों की परेशानी कम होगी, वह ऑफिस जाने से पहले अपना बैंक से जुड़ा काम निपटा पाएंगे। यह नियम सितंबर से लागू हो रहा है। अगर यह नियम लागू होते हैं तो बैंक सुबह नौ बजे खुलेंगे और केंद्रीय वित्त मंत्रालय ने बैंकिंग डिवीजन ने सभी सरकारी और क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों को सुबह नौ बजे से खोलने का प्रस्ताव दे दिया है। चलते अगले नियम की ओर। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने तंबाकू उत्पादों पर चेतावनी के लिए नई अधिसूचना जारी की है। इसके लिए सिगरेट व अन्य तंबाकू उत्पाद पैकेजिंग व लेबलिंग नियम दो हज़ार आठ में बदलाव किए गए हैं। नए नियम एक सितंबर दो हज़ार उन्नीस से लागू होंगे। तो दोस्तों यह थे पंद्रह मुख्य नियम जो कि देश में लागू हो रहे हैं एक सितंबर से। तो आप भी इन नियमों का पालन करें और वीडियो को शेयर करें ताकि सब लोग जान सकें इस महत्वपूर्ण नियमों को और सावधान।